जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा कि face detection के लिए जो हमारे पास different packages required थे वो हमने इंस्ट्रॉल कर लिये थे उसके अंदर हमने dlib और face detection, face recognition और open cv ये सब कुछ हमने इंस्ट्रॉल कर लिया था इस वीडियो में हम code की तरू देखेंगे कि एक image को read करते हुए हम उसके different landmarks कैसे निकाल सकते हैं उसके eyes की position, उसके nose की position, उसके eyebrows की position, उसके lips की position ये सब कुछ हम कैसे calculate करेंगे तो उसके लिए हमने जो दो packages हमाएं इसके लिए required हमने सबसे पहले import कर ली है उसके बाद हमारे पास face recognition library का एक built-in function है load image file उसको हम call करेंगे, उसके अंदर हम parameter में हमने जो चीज़ देनी होती है, वो हमारे पास image का path होता है तो उसके बाद हमने जो load image file का function है उसके लिए जो हमने path, उदर हमने image का path देना होता as a parameter तो ये हमारे पास एक image है, जिसको हमने as a parameter path कर दी है उसके बाद जो next step है वो हम ये करते हैं, उस image को हम resize कर लेते हैं अपने required dimension होती है उसके हिसाब साब तो हमने उसको 864 x 1152 हमने इसको convert कर दी है, resize करने के बाद अपडेटिड इमजी ने safe पड़ाए उसके बाद हमने उसके landmarks निकालने है, उसके different features जो face के होते हैं तो उसके लिए face recognition की library का built in function होता है face landmarks उसको use करते हैं, उसको as a parameter image देते हैं हम run करके देखते हैं और देखते हैं कि हमारे पास output में क्या मेता है तो जी हमारे पास ये चीजें आगी हैं हमारे पास top lip की position आगी, ये x और y coordinates आजाते हैं हमारे पास और हमारे पास bottom lip के coordinates आगे हैं उस image के अंदर वो किस चेगर पर पड़ा हुआ है, ये उसकी location आगी है, ये nose tip की हमारे पास आगी है तो ये हमारे पास landmarks का function है, ये different landmarks निकाल के देदेता है left eye की position आगी है, इसी तरह face के जितने भी attributes है, left eye, right eye, nose tip, upper lip, bottom lip और ये सब कुछ हमें निकालके, right eye जैसा के ये इस ने दिया है, हमें chin की position दे देता है, हमें ये left eye brow, right eye brow, nose bridge, ये में सब कुछ इसमें दे दिया, तो इस वीडियो से हम ये देख सकते हैं कि हमने एक image को read किया, उसको resize किया और उसके जो different landmarks है वो हमने calculate कर ली है झार प्रियश और फोड़ है